जबलपुर में बीते दिनों हुए स्क्रैप गोदाम धमा का कांड के बाद से ही स्क्रैप का कारूबार करने वाले लोग विला प्रशासम की नजरों पर चड़े हुए हैं गोड़तलव है कि कलेक्टर दोरा सभी तहसीलदारों को अपने अपने च्वित्र में संचालितर इस क्रैप गोदाम के समय समय पंद्रिक्षन करने और गलत पाये जाने पर कारवाही करने के सक्त्र में इससी तर्तम में अउम्ती थानट च्वित्र अंतर गुरंदी बार्चार सलामत टूस नामक दुकान में राजी तहसीलदार अपनी टीम के साथ पहुशे इस दौरान उनके साथ प्रिस भी तुकान में तफ्रतीश करने पहुशी कारवाही की जानकारी देते हुए राची तहसीलदार में बताया कि यहां एक रूटीन चेक अप है जिसके तहत वे कारुबार किये जाने के रेजिस्ट्रेशन करवाया क्या है जिस कारण टीम बाहंट चाज करने पहुशी थी हालाकि संस्ताम दौरा सिर्प टूल का बैपार किया जा रहा है लेकिन ऐसी खवर है कि इसे पूर्व में भी वह इस क्रैप का कारुबार क्या करता था सलामत टू जाने कि यहां पर जांच के लिए आ जाए है क्या कारण यहां पर जांच के लिए और जांच की बदो घुठी जाए है को वह ऐसा जांच में नहीं पाए गया है और जांच चल रही है जबलवा डास्ट का मिन गॉसां टीठ हैं कि और जागे भी ऐसी कोही ब्लास्टिंग वाली चीजे ना हो जिसकी जहांच रोट कर रहे हैं पर अभी जांच के तौरा ना ऐसे कुछ नहीं पाई गया कि ये स्क्रैप का कम रहरे हैं आई